Hello students, welcome to my channel Niti tuition classes. मैं हूं Nirav bhatt और आज के वीडियो में मैं आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो बड़ा ही खास होने वाला है, क्यों? क्योंकि आज हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू हर एक एंगल के लिए निकालने की कोशिश करेंगे। और ट्रस्ट मी, ये जो तरीका है अगर आपने सीख लिया तो आप कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल की वैल्यू आप आराम से निकाल सकते हो, आपको याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए कुछ बेसिक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि सबसे पहले मैं वो चीज़ बता देता हूँ जो मेरे टीचर्स ने मुझे बताई थी। वो ये है कि आ, मेरे टीचर हमेशा मुझे बोलते थे कि साइन और कॉस, साइन थीटा और कॉस थीटा, ये ना उल्टे भाई हैं। मतलब ये अगर शैतानी नहीं करता तो ये शैतानी करता है, ठीक है। ये स्वभाव में विपरीत है, पूरे उल्टे हैं। तो मेरे सर मुझे याद करवाने के लिए बोलते थे कि साइन ना काफ़ी अच्छा बच्चा है, आ, साइन को तुम अगर डंडा मारोगे तो वो भी तुम्हें डंडा ही मारेगा, और साइन को अगर तुम लड्डू देते हो तो वो तुम्हें लड्डू ही देगा, ठीक है। सिमिलरली कॉस को अगर तुम डंडा मारते हो तो वो तुम्हें लड्डू देगा, और कॉस को अगर तुम लड्डू देते हो तो वो तुम्हें डंडा मारेगा। तो ये साइन और कॉस की बहुत ही अच्छे तरीके से आप याद रख सकते हो। डंडा तो डंडा, लड्डू तो लड्डू, साइन के केस में क्योंकि वो अच्छा है। कॉस के केस में डंडा तो लड्डू, लड्डू तो डंडा, क्योंकि कॉस उल्टा है, ठीक है। पर इससे ये चार वैल्यू ही याद रहती है। मैं आपको वो तरीका सिखाऊंगा जिससे आप छः के छः ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की पांच पांच वैल्यू बड़े ही आराम से याद रख सकते हो। तो ये एक चीज़ थी जो टीचर ने, मेरे टीचर ने मुझे बताई थी, तो मैंने फॉरवर्ड कर दी। अभी दूसरी चीज़ ये है कि आपने हमेशा ज़ीरो से कोई ना कोई चीज़ तो डिवाइड, ज़ीरो के नीचे, मतलब ज़ीरो से डिवाइड अगर टू करते हो तो आपको ये पता ही है कि ज़ीरो आता है। इसका सीधे न्यू वर्ड्स में मैं आपको बताऊं तो अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, ज़ीरो का मतलब क्या हुआ कि यू डोंट हैव एनीथिंग, और आपको वो कुछ भी नहीं दो लोगों के अंदर बांटना है, डिवाइडेड बाय टू, मतलब दो लोगों को बरोबर बरोबर हिस्सों में डिवाइड करना है, तो दोनों को कितना मिलेगा? तो आपके पास जब कुछ है ही नहीं और दो लोगों में बांट रहे हो तो उन दो लोगों को भी कुछ भी नहीं ही मिलेगा, हाँ या ना? पर इससे उल्टा किसी नंबर के डिवीजन में अगर ज़ीरो रखते हो तो यहाँ से कंट्रोवर्सी शुरू हो जाती है। ज़ीरो का मतलब क्या होता है? कुछ भी नहीं। अगर तीन जूतों को किसी के भी बीच में नहीं बांटते तो किसी को भी क्या मिलेगा? तो क्योंकि आप बांट ही नहीं रहे तो आपको तीन का तीन ही मिलना चाहिए, हाँ या ना? पर अगर मैथ्स की बात करें तो थ्री डिवाइड बाय जीरो, जीरो को किससे मल्टीप्लाई करोगे तो तीन आए, तो यहाँ पे ऐसा कोई नंबर है ही नहीं, आप इनफाइनाइट चले जाओ, कुछ भी चले जाओ, आप तीन को पा नहीं सकते। तो दूसरा एक केस था जिसका आंसर आया था इन्फिनिटी, मतलब किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड करो तो इन्फिनिटी आता था। जब मैं पढ़ता था तब मेरे टेक्स्ट बुक में जीरो से डिवाइड करने पे इन्फिनिटी आता था। पर आज के मैथ्स की बात करें तो किसी भी नंबर को अगर जीरो से डिफाइंड करें तो ये आएगा या ये, इसके ऊपर बहुत सारे रिसर्च पेपर अप्लाई हुए, कोई किसी कंक्लूजन पे ही नहीं आ रहा, ठीक है। तो इसका जवाब आज के वक्त को देखते हुए नॉट डिफाइंड है, मतलब हम बता नहीं सकते, हम इसकी व्याख्या नहीं दे सकते कि इसका जवाब एक्चुअली आएगा क्या, ठीक है। तो किसी भी नंबर को अगर जीरो से डिवाइड करते हो, any number divided by zero, तो आप नॉट डिफाइंड ही लिखेंगे आज के वक्त के चलते। अगर फ्यूचर में कुछ और आ जाए तो वो हम देखेंगे, ठीक है। तो अभी हम और आगे बढ़ते हैं। अभी trigonometries के फंक्शन के अलग-अलग एंगल पे वैल्यूज क्या होगी, अगर इसको जानना है तो आपको कुछ तरीके याद रखने होंगे। जैसे कि, अ, सबसे पहले तो आपको ज़ीरो, वन, टू, थ्री, फोर लिख देना है। ज़ीरो, वन, टू, थ्री, फोर ऐसे आपको लिख देना है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप में आपको हर किसी को चार से डिवाइड कर देना है, यानी कि zero divide by four, one divide by four, two divide by four, three divide by four, four divide by four. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? Zero divide by four is zero, one divide by four is nothing but one divide by four, two two ज़ा फोर यानी कि one divide by two, three divide by four, four divide by four यानी कि वन, ठीक है। अभी आपको नेक्स्ट स्टेप में करना है टेक स्क्वायर रूट, आपको स्क्वायर रूट ले लेना है। तो square root of zero, square root of one upon four, square root of one upon two, square root of three by four square root of one. Square root of zero is zero, square root of one upon four is one upon two, square root of one upon two is one upon square root two, root three by four, तो root three by root four which is equal to two and root one is root one. तो आपको मैं फिर से कुछ स्टेप रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले जीरो से लेके चार तक की वैल्यूज को आप लिख दीजिए। उसको लिखने के बाद हर डिजिट को चार से डिवाइड कर दो, डिवाइड बाय फोर। जो आंसर आता है उसका स्क्वायर रूट ले लो, तो आपको एक लाइन मिल जाएगी zero, one by two, one by root two, root three by two and one. ये जो लाइन है वो साइन थीटा की वैल्यू है। तो ये आपको फर्स्ट लाइन मिल गई। तो अभी मैं इसको लिख ही देता हूँ, zero, one by two, one by root two, root three by two and one. ठीक है, तो ये हमारी साइन थीटा की वैल्यू थी। एक बार आपको ये लाइन मिल गई, अच्छा आपको इतना नहीं करना है, अगर आप ये पांच नंबर याद रख सकते हो तो भी आप पूरा trigonometry का टेबल बना सकते हो वैल्यू का। अब क्या करना है ध्यान से समझिए। सबसे पहले तो एक कॉलम में trigonometry के सारे फंक्शंस को हम लिख देते हैं, जैसे कि sine theta, cos theta, tan theta, sine का उल्टा कॉसेक थीटा, कॉस का उल्टा सेक थीटा, टेन का उल्टा कॉट थीटा। तो आपको छह के छह ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हमें मिल गए। रो के अंदर आप कुछ एंगल्स लिख सकते हैं, जैसे कि zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree and ninety degree. तो ये सारी वैल्यूज मैंने लिख दी। Sine theta, cos theta, tan theta, sine का उल्टा कोसेक थीटा, कॉस का उल्टा सेक थीटा, टेन का उल्टा कॉट थीटा। ये सारे वैल्यूज हमने ढूंढ ली। अभी जो सबसे पहली लाइन हमने बनाई थी divide by four and square root लेके, उसको यहाँ पे लिख देते हैं। Zero, one by two, one by root two, root three by two, और वन, ठीक है। तो ये पांच वैल्यू मेरे पास आ गई साइन की। अभी कॉस की वैल्यू निकालने के लिए, अच्छा सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि sine zero is zero, sine thirty is one by two, sine forty five is one by root two, sine sixty root three by two, sine ninety one. वो बात भी आप याद रखो कि साइन को लड्डू दो लड्डू मिलेगा, डंडा दो डंडा मिलेगा, ठीक है। बाकी के तीन वैल्यू आप ऐसे ही याद रख सकते हो। अभी कॉस की वैल्यू के लिए ये पूरी लाइन उठा के उसको उल्टा करके नीचे लिख देंगे। दैट मीन्स यहाँ पे जो लास्ट टर्म है वो यहाँ पे फर्स्ट टर्म लिखेंगे और उल्टा लिखते जाएंगे। Second last will be second, root three by two. ये बीच वाला है तो वो वहीं पे रहेगा, one upon root two, one upon two और हो जाएगा जीरो। तो कॉस की भी मिल गई। अभी टेन की बात करूं तो first line divide by second line, first second third fourth fifth sixth. तो यहाँ पे फर्स्ट डिवाइड बाय सेकेंड आप कर दोगे, फर्स्ट डिवाइड बाय सेकेंड, तो आपको थर्ड लाइन मिल जाएगी। तो zero divide by one that is zero, one by two root three by two, तो आपको पता ही है one by two root three by two, तो डिनोमिनेटर दोनों का सेम है तो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा one by root three. Similarly one by root two, one by root two दोनों सेम ही है, दोनों ही कट जाएंगे तो आपको मिल जाएगा one. Root three by two, one by two, two two will get cancel, root three by one यानी कि रूट थ्री। यहाँ पे वन डिवाइडेड बाई जीरो, किसी भी चीज को जीरो से डिवाइड करते हो तो आज के वक्त के हिसाब से उसको डिफाइन नहीं करे किया जा सकता, तो हम लिखेंगे नॉट डिफाइंड। चलो साइन कॉस टेन तीन वैल्यू तो आपको मिल गई, साइन भी मिल गया, कॉस भी मिल गया, टेन भी मिल गया। अभी कॉसेक की बात करूं तो मैंने आपको बताया था कि कॉसेक जो है वो साइन का उल्टा है, मतलब ये जो पूरी लाइन है उसको वन डिवाइड बाय साइन आप कर दो। क्या कर दोगे आप इसको, वन डिवाइड बाय साइन, मतलब पहली लाइन को एक के नीचे रख दो, तो one divide by zero not defined, one divide by one upon two यानी कि टू चला जाएगा ऊपर, डी डी एन, तो ये हो जाएगा two. One divide by one divide by root two, तो रूट टू चला जाएगा ऊपर, that is root two. One divide by root three, root three divide by two, तो टू ऊपर चला जाएगा, which is two divide by root three. यहां पे वन डिवाइड बाय वन, वन। सिमिलरली सेक जो है वो कॉस का उल्टा है, यानी कि वन अपॉन कॉस करोगे तो आपको सेक वाली लाइन मिल जाएगी, यानी कि one divide by one one, one divide by root three divide by two यानी कि two by root three, one divided by one divide by root two तो यहाँ पे हो गया रूट टू, यहाँ पे one divide by one divide by two that is two, one divided by zero not defined. और अगर आप ध्यान से देखो तो जैसे कि साइन की लाइन और कॉस की लाइन उल्टी थी, उसी तरीके से कॉसेक की लाइन और सेक की लाइन उल्टी नहीं लग रही। देखो not defined, not defined, two two, root two बीच में, ये two root two by root three and one. तो अगर ये लाइन लिख सकते हो तो ये लाइन उल्टी लिख दो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। कॉट की बात करूं तो वो टेन से उल्टा है, यानी कि वन अपॉन टेन। तो ये सारे नंबर वन के डिवीजन में सोचो, one divide by zero not defined, one divide by one by root three तो root three, one divide by one by okay one divide by one one, one divide by root three one by root three, one divide by not defined, one divide by not defined तो जीरो आ जाएगा। अच्छा, अ, कैसे वन डिवाइड बाय, हाँ ठीक है, one divide by not defined zero कैसे हो जाएगा? देखो वन डिवाइड बाय जीरो तो नॉट डिफाइंड, इसको इधर लेके जाओ उसको इधर लेके जाओ, तो one divide by not defined तो वो हो जाएगा जीरो। अगर इतना ज़्यादा झमेले में नहीं पड़ना तो टेन और कॉट की लाइन देखो, टेन की लाइन और कॉट की लाइन उल्टी है, तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हो। तो एक बार अगर ये ट्रिग्नोमेट्रिक, अ, एंगल्स की वैल्यू अगर आप याद रख पाओगे तो आने वाले प्रॉब्लम्स काफ़ी इजी हो जाएंगे। तो मैं फ़िलहाल बोर्ड आपके लिए थोड़ा छोड़ रहा हूँ, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो और इसको याद रख लो।